ओके फ्रेंड्स, तो आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि किस तरीके से हम कैटेगरी का widget यूज़ कर सकते हैं, किस तरीके से उसको हम इम्प्लीमेंट कर सकते हैं अपनी website में, आ, किस तरीके से हम उसको साइड बार में या फुट बार में ऐड कर सकते हैं अपनी website में। तो नॉर्मली हम उसको यूज़ करते हैं प्राइमरी बार में और प्राइमरी बार में उसको ऐड करते हैं। तो चलो चलते हैं अपनी लैपटॉप की स्क्रीन पर, वहाँ पे मैं आप सबको सारा का सारा प्रोसेस दिखा देता हूँ कि किस तरीके से ये सारा चीज़ होता है।
ओके फ्रेंड्स, अगर मैं चाहता हूँ कि मेरी कैटेगरी यहाँ पे बनी हुई आ जाए, जितने भी पोस्ट हमने किए वो यहाँ पे आ जाए, जो कैटेगराइज हमने पोस्ट किए थे वो सारे के सारे पोस्ट यहाँ पे हमारे पास एक जगह बनी हो जहाँ पे लिखा हुआ हो कैटेगरी, उसके बाद हमारे पास सारे के सारे पोस्ट आ जाए। उसके लिए आपको क्या करना है कि डैशबोर्ड पे आके यहाँ पे अपीयरेंस में आना है एंड अपीयरेंस में आके यहाँ पे आपको widgets पे आ जाना है। अब जैसे ही आप widgets पे आओगे तो यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके का टेम्पलेट मिलेगा। आप यहाँ से प्लस के सिंबल पे भी क्लिक कर सकते हो और यहाँ से इस प्लस के सिंबल पे भी क्लिक कर सकते हो, इजीली सब कुछ ऐड कर सकते हो। तो यहाँ से हम इस प्लस के सिंबल पे क्लिक करेंगे और यहाँ से हम कैटेगरी में आ जाएंगे। तो यहाँ पे देखो हमारे पास एक ऑप्शन मिला पड़ेगा कैटेगरीज का, ठीक है। आपको इसको उठा लेना है एंड यहाँ पे आपको छोड़ देना है। अब यहाँ पे ये जो कि है ये हमारे पास इस कैलेंडर के ब्लॉक के साथ आएगा, यानी ये दोनों एक ग्रुप है। अगर हमें अलग ग्रुप बनानी है तो उसके लिए हमें क्या करना होगा कि यहाँ से हम इसको डिलीट करेंगे और यहाँ से जो प्लस का सिंबल है तो हम यहाँ से ऐड करेंगे इसको। जैसे मैं कैटेगरी ऐड कर लेता हूँ। अभी यहाँ पे इसको जब मैं अपडेट करूँगा और यहाँ से अपनी जो website है उस पर आ जाता हूँ तो यहाँ पे देखो ये हमारे पास एक अलग ब्लॉग में यहाँ पे हमारे पास कैटेगरीज बन गई, बट यहाँ पे हमें कुछ शो नहीं हो रहा है। सारे पोस्ट ही हमें दिखा रहे हैं कि जो जो पोस्ट हमने कैटेगरी में किए थे वो दिखा रहे हैं। तो अब यहाँ पे मुझे चाहिए कि भाई इसमें कैटेगरी लिखी हुई हो कि यार ये कैटेगरीज है, वो किस तरीके से करेंगे तो यहाँ पे आपको वापस आ जाना है, क्लिक कर लेना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सेलेक्ट ग्रुप कर लेना है एंड यहाँ से आपको हेडिंग ऐड करनी है, ठीक है। सो यहाँ से मैं हेडिंग ऐड कर लेता हूँ एंड हेडिंग में मैं लिख देता हूँ कैटेगरी। तो यहाँ पे मैंने कैटेगरीज लिख दी है। यहाँ से मैं इसको सेलेक्ट करूँगा और यहाँ से मैं इसको बोल्ड करूँगा, साथ में इटैलिक भी कर दूंगा। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास अब क्या होगा कि जो हमने कैटेगरी बनाई है वो बाद में इसकी आएगी। अगर मैं इसको अपडेट कर लूँ और आप सबको अपनी website पे दिखा दूँ तो यहाँ पे देखो जो कैटेगरीज का ऑप्शन है वो हमारे पास इसके नीचे आ रहे हैं और हम चाहते हैं कि भाई साहब ये ऊपर आ जाए इसके, तो किस तरीके से करेंगे तो यहाँ पे आपको आ जाना है एंड यहाँ पे आपको आके यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है एंड सेलेक्ट पेरेंट ग्रुप कर लेना है। उसके बाद यहाँ से आपको कैटेगरीज ऐड कर लेनी है और ये जो कैटेगरी हमने बनाई थी यहाँ से आपको इसको रिमूव कर लेना है एंड यहाँ से आपको इसको अपडेट कर लेना है। एंड जैसे ही आप अपडेट करोगे और यहाँ से इसको रिफ्रेश करोगे तो यहाँ पे देखो हमारे पास कैटेगरीज का ऑप्शन बन गया, जिसके बाद हमारे पास जो पोस्ट हमने की थी कैटेगराइज करके हमने की थी वो आ गई, सारे के सारे पोस्ट आ गए। इस तरीके से हम कैटेगरी के widgets को मैनेज कर सकते हैं, इसको इस तरीके से हम इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। सो फ्रेंड I hope कि आप सबको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो आपकी सपोर्ट की हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। And thanks for your watching.